हेलो दोस्तो नमस्कार मैं योगिश आपका स्वागत करता हूँ हमारे चैनल दमेजिक फील में दोस्तो आज हम मेरा एक फेवरेट संग प्ले करना सीखेंगे जरासा जूमलू में फ्राम दमूवी डीडी एल जे दोस्तो इस संग को गया है आशा जी और अभीजीत भटाचार है सरने दोस्तो यह गाना सी माइनर स्केल के अंदर है और दोस्तो इस कंप्लीट संग को हम सेवन बेसिक कोड के अंदर प्ले करना सीखेंगे देख लीजी कौनसी कोड है पहली कोड है सी माइनर इसके बाद ए शार्प मेजर इसके बाद जी शार्प मेजर दी शार्प मेजर F minor G major और last chord है दोस्तो G minor तो इन basic chord के अंदर इस complete sum को हम प्ले करना सीखेंगे वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरी एक छोटी सी request है अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजे साथ ही में बैल आइकन होगा वो भी प्रेस कर दीजे देन एक option खुले कर जिसके अंदर आपको all पे click करना है जिससे कि हमारी सारी वीडियो की notification आपको मिल जाएंगी तो चली दोस्तों स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को और सीखते हैं सॉंग को keyboard के ओपर play करना दोस्तों गाने किसे बाद होती है कुछ इस तरीके से देख लीजिए इसके बाद यहां पर flute आजाती है देखिए वापिस से गाना continue again flute again continue इसके बाद गाने की शुबात इस ट्रिंग्स के एक रन से होती है देख लीजिए मैं उसको बजा के दिखा देता हूं आपको इसके बाद यहां पर एक मेंडोरियन के देखिए इसके बाद गाना स्टार्ट हो जाता है दोस्तों तो एक बार मैं से प्ले करके दिखा देता हूं देन उसके बाद हम उसको स्लो करके प्ले करना सीखेंगे देखिए दोस्तों आप सीखते हैं इसको स्लो करके प्ले करना लाइन्स हैं जरा सा जूम बलू में अरे नारे नारे ना देख लीजिए इसके बाद लाइन्स हैं मैं चली बन के हवा देखिए इसके बाद लाइन्स है रभा मेरे मैनू बचा देखिए इसके बाद दोस्तों इन लाइन्स को कंटीन्यू प्ले करना है एक बाद और रिपीट करेंगे देख लीजी फिर से बता देखिए इसके बाद दोस्तों इसके बाद देखिए इसके बाद दोस्तों गाने का एम फस्स म्यूजिक देख लीजी तो इसको प्ले करने के लिए मैंने इस्ट्रिंग्स और मेंडोलियन का यूज किया देखिए इसके बाद यहां पर मैंडोलियन जाता है इसके बाद वापस से स्ट्रिंग्स वापस से मैंडोलियन इसके बाद दोस्तों गाने का अंकरा स्टार्ट हो जाता है तो एक बार मैं इन लाइन इसको प्ले करके दिखाऊ हुआ देन उसके बाद हम इसको स्लो करके प्ले करना सीखेंगे देखिए करके बार मैं इसके बाद चले करेओ झा झा स्ट्रिंग्स करके बार मैं इसको प्ले कर का जाता है दोस्तों आप सीखते हैं अंद्रे की लाइंस को स्लो करके प्लेगना लाइंस हैं मौसम ये बहिमान मस्ती का ये समा रोको और लोगो जमी पे गिरने लगा आसमान देखिए यहां पे एक स्ट्रिंग्स का फिलर है वापस से गाना कंटिन्यूँ यहां पे एक स्ट्रिंग्स का फिलर आजाएगा देखिए वापस से गाना कंटिन्यूँ इसके बाद लाइन्स हैं, ठुमक ठुमक के जूलूंगी, मैं उड़के गदन को छोलूंगी, मैं चली बनके हवा, रब्बा मेरे मैनु वचा, देखिए इसके बाद आपको वही गाने की मेर लाइन्स को प्ले करना है, जरा सा जूमलू में, अरे ना, अरे ना, देख लीजी, फिर से एक बार बता देता हूं इसके बाद दोस्तों गाने का I am second music देख लीजी, तो इसके बाद दोस्तों गाने का I am second music देख लीजी, इसको प्ले कनने के लिए मैंने इस्ट्रिंग का यूज किया यहां पर, देखिए इसके बाद दोस्तों गाने का I am third music देख लीजी, इसको प्ले कनने के लिए मैंने trumpet और strings का use किया है, देखिए यहां पर strings आजाती ही देखिए वाफसे trumpet इसके बाद दोस्तों गाने का अगला अंतरा स्टाट हो जाता है, थंडी थंडी परवन जलता है यह बदन, जी चाहता है बना लूट तुझको अपना सजन, दोस्तों बागी के जो दो अंतरे हैं इस साओं के भूबी बिल्कुश सेम पहले वाले अंतरे के जैसे ही प्ले कर करना है, कौट के अंदर कोई भी चेंजिस नहीं होंगे, फाइनली दोस्तों हम लोगों ने आज की इस वीडियो में 7 बेसिक कौट के अंदर इस कंप्लीट सौंग को प्ले करना सीख लिया है, अगर आपका कोई डाउट हो या कुछ चीज नहीं समझ में आई हो तो प्लीज उसे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें, दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, विकॉस मैं हर रोज कीबोर्ड की, पियानो की और म्यूजी से जुड़ी वीडिय इसलिकर आता रहता हूं आप लोगों के लिए, फिलार के लिए दोस्तों इस वीडियो में इतना ही मैं मिलूँगा आपसे अगले वीडियो में तब तक के लिए जैहन पन्रे मातरम दोस्तों